लंबे स्वर से ओम का उच्चारण करेंगे। ओ आज सुबह की कक्षा में भी थोड़ी आवाज़ कम कर। हम योग दर्शन के सूत्रों का अध्ययन कर रहे थे। ठीक। योग दर्शन के तीसरे पाद के सूत्रों का अध्ययन चल रहा था। कितने सूत्र हो गए? हम्म आप आगे आ जाओ ना, यहाँ खाली सीट। प्रफुल्ल जी आगे आ जाइए। पंद्रह हो गए, ठीक है। चल रहा है। जब कोई विद्या का अध्ययन करते हैं तो उसमें कुछ सरल विषय भी होते हैं और कुछ कठिन भी होते हैं। कभी कभी सरल आ जाता है, कभी कठिन भी आ जाता है। तो कठिन को भी पढ़ना चाहिए। जब पूरी विद्या सीखनी है तो फिर कठिन हो या सरल हो, पढ़ना तो पड़ेगा ही। तो सुबह जो विषय चल रहा था, धर्म और धर्मी का विषय चल रहा था। धर्म परिणाम, परिणामों का प्रसंग था, धर्म परिणाम, लक्षण परिणाम, अवस्था परिणाम। और फिर धर्मी धर्मी की बात बताई थी कि धर्मी क्या है। सूत्र चौदह में बताया था, शांत उदित अव्यपदेश्य धर्मानुपाती धर्मी। भूतकाल के पदार्थ, वर्तमान के पदार्थ और भविष्य में जो पदार्थ बनेंगे, इन सब पदार्थों में जो मूल तत्व अनुगत रहता है, विद्यमान रहता है, उसका नाम है धर्मी।
जैसे उदाहरण दिया था घड़े का। जब घड़ा नहीं बना, तब भी मिट्टी है। घड़ा बन गया, तब भी मिट्टी है। घड़ा टूट गया, तब भी मिट्टी तो है, मिट्टी तो हमेशा रहेगी। जो हमेशा रहती है वो धर्मी। जो वस्तु हमेशा रहती है, सदा रहती है, वो है धर्मी। धर्मी नित्य है। और उस धर्मी में जो आकृतियाँ बदलती रहती हैं, उसका नाम है परिणाम। वो है धर्म। तो पिंडाकार एक धर्म है मिट्टी में, घटाकार दूसरा धर्म है और ठीकरे का आकार तीसरा धर्म है। वो स्थितियाँ बदलती रहती हैं, लेकिन मिट्टी तीनों के अंदर विद्यमान रहती है, पिंड में भी, घड़े में भी और ठीकरे में भी। तो जो सदा रहती है वो धर्मी, ये धर्मी की चर्चा हुई। और फिर पंद्रहवें सूत्र में बताया था क्रमान्यत्वम परिणाम अन्यत्व हेतु। ये जो भिन्न भिन्न परिणाम उत्पन्न होते हैं भिन्न भिन्न अवस्थाएँ बनती हैं, मिट्टी से घटाकार, कभी ठीकरे का आकार, कभी पिंडाकार, ये जो अलग अलग अवस्थाएँ आती हैं मिट्टी में, ये क्यों आती हैं? इसका कारण बताया क्रम अन्यत्वम, क्रम का भिन्न भिन्न होना। तो सृष्टि के अंदर ये एक व्यवस्था ईश्वर ने बनाई है, पहले ये होगा, फिर ये होगा, फिर ये होगा, फिर ये होगा, एक क्रम बनाया। बस वो क्रम जो ईश्वर ने निर्धारित कर रखा है वही कारण है, उसके कारण से ये भिन्न भिन्न परिणाम उत्पन्न होते हैं। एक शरीर उत्पन्न हुआ, पहले शिशु होगा, फिर उसके बाद बालक होगा, फिर किशोर होगा, उसमें किशोर अवस्था आएगी शरीर में। शिशु अवस्था, बाल्यावस्था, किशोर अवस्था, युवावस्था, प्रौढ़ावस्था, वृद्धावस्था, ये क्रम है। पहले वृद्धावस्था आ जाए, फिर युवावस्था आ जाए, फिर किशोर अवस्था आए, ऐसा नहीं है। वो ईश्वर ने एक क्रम बना रखा है, इस तरह से शरीर में परिवर्तन आएँगे। तो वो क्रम के अनुसार ही ये सारे परिणाम उत्पन्न होते हैं। जैसे मैंने शरीर का उदाहरण दिया, ऐसे ही सब चीज़ों में वस्तुएँ उत्पन्न होती हैं, विकसित होती हैं, फिर ढलने लगती हैं, फिर ख़त्म हो जाती हैं। तो इस प्रकार से क्रम है, उस क्रम के कारण ये परिणाम पैदा होते हैं। हाँ जी, बोलिए।
सेट किए हुए हैं।
दोनों बातें हो सकती हैं। जड़ वस्तुओं पे तो ऑटो मोड भी चल सकता है। जैसे हमने रोबोट बना दिया, स्विच ऑन कर दिया, वो काम करता रहेगा। जड़ वस्तुओं में, मशीनों में ऐसा संभव है। कारखाने में ऑटोमेटिक मशीनरी लगा दी, स्विच ऑन कर दिया, वो प्रोडक्शन करती रहेगी मशीन। लेकिन जो चेतन आत्माएँ हैं, उनका हिसाब तो तत्काल देखना पड़ेगा, उसमें मैकेनिज्म नहीं चलेगा, क्योंकि आत्मा स्वतंत्र है, वो चेतन है। कभी भी वो विचार बदलता है, पलटी मारता है। अभी कहता सच बोलूँगा, फिर कहता झूठ बोलूँगा। वो इतनी देर में बदल जाता है, उसका भरोसा नहीं। इसलिए उसमें मशीन काम नहीं करती है, उसमें ईश्वर को स्वयं देखना पड़ता है। तो चेतन जीवात्माओं के कर्मों को तो लगातार देखता है वो चौबीस घंटे, और जिस समय जो आत्मा कर्म करता है उसकी एंट्री ईश्वर उसके खाते में करता जाता है कि इसने ये काम किया, ये का दस बजे ये किया, साढ़े दस ये किया, साढ़े ग्यारह बजे ये किया, जो जो काम करता है व्यक्ति वो सारी एंट्री करता जाता है। तो उसको तो हर समय देखना पड़ता है चेतन आत्मा को। जड़ वस्तुओं में तो ऑटोमेटिक मैकेनिज्म हो सकता है, ऐसा लगता है। तो अब इसके बाद अगला सूत्र पढ़ेंगे सोलहवां। सूत्र सोलह देखिए और बोलिए। परिणाम त्रय संयमाद अतीत अनागत ज्ञानम। किसी भी वस्तु के तीन परिणामों में संयम करने से, परिणाम त्रय, तीन परिणाम जो तेरहवें सूत्र में बताए थे, धर्म परिणाम, लक्षण परिणाम, अवस्था परिणाम। किसी वस्तु के तीन परिणामों में संयम करने से अतीत अनागत ज्ञानम, उसके भूत भविष्य का पता चल जाता है। मनुष्यों के भूत भविष्य का नहीं, ये कब क्या करेगा इसका पता नहीं चलता। <laughs> बताया ना, वो चेतन है, हर समय पलटी मारता है, उसका कोई भरोसा नहीं है, कब कहाँ विचार बदल ले, कब क्या योजना बना ले, उसकी कोई गारंटी नहीं है। हाँ, जड़ वस्तुओं में तो मैकेनिज्म है ही, जैसे अभी बताया था शरीर की उत्पत्ति हुई, शरीर तो जड़ है, उसके विकास का एक क्रम है। शिशु अवस्था, बाल्यावस्था, किशोर अवस्था, युवावस्था, प्रौढ़ावस्था, वृद्धावस्था, तो ये क्रम है, वो उस क्रम से चलेगा। तो जो व्यक्ति इस धर्म परिणाम, लक्षण परिणाम, अवस्था परिणाम, इन तीन चीज़ों को जानता है, समझता है, तो वो हर वस्तु का भूत भविष्य जान लेगा। ऐसे ही जान लेगा <clears throat> कि मनुष्य का शरीर 200 साल तक नहीं जिएगा, हज़ार साल तक नहीं जिएगा। देखो भविष्य की बात जान लेना।
जान ली ना? बत्तीस में मरेगा या छत्तीस में ये नहीं पता लगेगा, पर ये पता चल जाएगा ये हमेशा नहीं जिएगा, क्योंकि ये संसार का नियम है। जो भी वस्तु बनती है वो हमेशा नहीं टिकती, एक दिन ख़त्म हो जाती है, नष्ट हो जाती है। तो ये धर्म परिणाम, अवस्था परिणाम, लक्षण परिणाम के सिस्टम से उसने समझ लिया कि ये शरीर भी पैदा हुआ है, इसमें भी ये तीनों लक्षण होंगे, तीनों परिणाम होंगे। तो ये जब पैदा नहीं हुआ था तो अनागत लक्षण में था, अब पैदा हो गया, जीवित है, ये वर्तमान लक्षण है, कल ये मरेगा तब अतीत लक्षण हो जाएगा, तो अतीत का भी पता चल गया कि कल ये मरेगा। मतलब वस्तु बनेगी और टूटेगी, वो उसको सब समझ में आ जाएगा। तो मनुष्य, पशु, पक्षी, वृक्ष, वनस्पतियाँ, कीड़े मकोड़े, मकान, दुकान, सड़कें, पृथ्वी, सूर्य, चंद्रमा, तारे, सब चीज़ों का वो पता लगा लेगा कि ये सारी चीज़ें एक न एक दिन टूटेंगी, कोई सदा जीने वाली नहीं है, सब चीज़ें छूट जाएंगी। जो हम मित्रों से रिश्ते बनाकर बैठे हैं बहुत लोगों से, घर के रिश्तेदार तो ठीक है चलते हैं जीवन भर, उनमें भी कहीं कहीं टूट जाते हैं। जब परस्पर व्यवहार ठीक नहीं रहता तो लोग रिश्ता तोड़ देते हैं। और जो मित्र होते हैं, दोस्त, फ्रेंड्स, उनके साथ तो हमारे कोई खून के रिश्ते तो नहीं हैं, लेकिन विचारों की समानता से उनके साथ भी संबंध बन जाता है। जब तक विचारों की समानता बनी रहती है तब तक आपस में रिश्ता ठीक चलता है, और जब विचारों में टकराव हो जाए, स्वार्थ आ जाए, कोई और समस्या खड़ी हो जाए, तो फिर वो रिश्ता टूट जाता है, फिर लंबा नहीं चलता। तो जो भी रिश्ते हैं, चाहे वो हमारे गुणकर्म स्वभाव के तालमेल के कारण बने हों, चाहे खून के रिश्ते हों, जो भी हों, वो भी हमेशा टिकने वाले नहीं हैं, ये व्यक्ति को पता चल जाता है। तो जो मित्रों के संबंध होते हैं, रिश्ते होते हैं, वो ज़्यादा लंबे बहुत कम ही चलते हैं। कोई दो साल तक दोस्ती रहती है किसी के साथ, किसी के साथ पाँच साल। बचपन में जो स्कूल में विद्यार्थी पढ़ते थे आपस में, तो पाँच साल सात साल उनकी दोस्ती चली। फिर कॉलेज में गए तो एक का एडमिशन वहाँ हो गया, दूसरे का वहाँ हो गया, बस फिर अलग हो गए, दोस्ती धीरे धीरे ख़त्म हो गई। वहाँ नए दोस्त मिल गए, दूसरे कॉलेज में जब एडमिशन हुआ वहाँ दूसरे लोग मिल गए, उनसे दोस्ती हो गई, दो चार साल उनके साथ रही, फिर वो भी छूट गई। फिर ऑफिस में ज्वाइन कर लिया, वहाँ दूसरे लोग फ्रेंड बन गए। तो ऐसे मित्र नए नए बदलते रहते हैं। बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जिनकी दोस्ती लंबी चले, बीस साल, बीस साल, तीस साल, चालीस साल, कहीं कहीं मिलते हैं ऐसे भी।
और आगे चलकर यदि उनमें भी स्वार्थ आ जाए तो फिर वो भी टूट जाते हैं। स्वार्थ न आए तो चलते रहते, पर वो भी कब तक चलेंगे? दस हज़ार साल तो नहीं चलेंगे, वो भी टूट जाएँगे। तो ये तीन परिणामों में संयम करने वाला व्यक्ति इन सब बातों को समझ लेता है कि ये किसी के साथ रिश्ता दस हज़ार साल नहीं चलने वाला। बीस साल, तीस साल, पचास साल, अस्सी साल, फिर ख़त्म, फिर रिश्ता टूट जाएगा। क्या चाहिए? ये चाहिए? हाँ फिर वापस दे देना। <laughs> हाँ हाँ ठीक ठीक कर दो उसको। तो जो भी संबंध है, ये भूत भविष्य का ऐसे पता चल जाता है। कुर्सी बनी है, आज आप नई नई कुर्सी लाए, बहुत बढ़िया है, बढ़िया, आपको नई चीज़ देखकर बड़ी प्रसन्नता होती है, खुशी होती है होती है ना, सबको होती है। चाहे आप नई कुर्सी लाओ, नई शर्ट सिलवाओ, नए कपड़े सिलवाओ, नई कार खरीदो, हैं, नया स्कूटर खरीदो, कोई भी चीज़ नई खरीदते हैं तो उसकी खुशी होती है, पर वो बहुत दिन नहीं चलती। थोड़े दिनों में वो वस्तु पुरानी हो जाती है, फिर उतनी खुशी नहीं रहती और धीरे धीरे वो ख़राब हो जाती है, ख़त्म हो जाती है, टूट जाती है, वो नष्ट हो जाती है, उसका फिर वो भूतकाल में चली जाती है। तो एक कुर्सी हो, मकान हो, दुकान हो, कोई कार हो, स्कूटर हो, कुछ भी हो, सब चीज़ें ऐसे धीरे धीरे समाप्त हो जाती। तो जो व्यक्ति इस तरह से तीन परिणामों में संयम करता है, उसको हर वस्तु के भूत भविष्य का पता चल जाता है। अब वो विस्तार करता जाता है, सोचता है, सोचते सोचते सूर्य के ऊपर भी आ जाता है, ये सूर्य भी टूटेगा एक दिन। आपका क्या विचार है, सूर्य नष्ट होगा या नहीं? होगा ना। क्यों? क्योंकि ये बना है, बना है तो टूटेगा, सीधी बात है, जो चीज़ बनती है वो टूटती है। सूर्य बना है तो टूटेगा। धन्यवाद। तो सूर्य भी नष्ट हो जाएगा, पृथ्वी भी नष्ट हो जाएगी। अगर ये समझ में आ जाए कि सूर्य भी ख़त्म हो जाएगा, पृथ्वी भी ख़त्म हो जाएगी, सब कुछ ख़त्म हो जाएगा, तो फिर क्या बचेगा? फिर प्रकृति बचेगी, सत्व रज तम, बस छोटे छोटे परमाणु बचेंगे, ये टूट फूट के परमाणुओं के रूप में परिवर्तित हो जाएँगे। और अंत में इसी का जब जब सारा जगत नष्ट हो जाएगा और सिर्फ परमाणु बचेंगे सत्व रज तम, जो इस जगत का मूल कारण द्रव्य है, जब वो बचेगा तो फिर सब खत्म, फिर किस किसमें मोह माया रहेगी? कुछ नहीं रहेगी।
तो इस प्रकार से ये समझाना चाहते हैं, जो व्यक्ति इन तीन परिणामों में संयम करेगा, उसको तो भूत भविष्य का पता चल जाएगा। और जो ये तीन परिणामों को नहीं जानता, धर्म परिणाम, लक्षण परिणाम, अवस्था परिणाम, जो इन चीज़ों को नहीं जानता तो वो भ्रांति में रहेगा, वो सोचेगा हम तो हमेशा जिएँगे, हम थोड़ी मरेंगे, हम नहीं मरेंगे। भले वो टीवी न्यूज़ में देखता हो, आज एक्सीडेंट हुआ, आज छः लोग मर गए, आज बीस लोग मर गए, आज बाढ़ आ गई, इतने लोग डूब गए, इतने बह गए, कारें बह गई, बसें बह गई, भले ही वो पढ़ता सुनता रहता है, पर उसको अपने ऊपर लागू नहीं करता कि एक दिन मेरा भी यही हाल होगा, मैं भी मरूंगा, ये नहीं सोचता वो। पर महर्षि पतंजलि जी कहते हैं, सोचो, जो सत्य है उसको जानो, सत्य को स्वीकार करो। यदि आप सत्य को स्वीकार नहीं करेंगे तो अविद्या में रहेंगे, और अविद्या में रहेंगे तो जिस दिन ये सच्चाई आपके सामने आएगी उस दिन ज़ोर से झटका लगेगा, फिर झटका लगेगा, फिर आप रोओगे बैठ के, फिर दुखी होगे कि ये क्या हुआ। घर में जब किसी की मृत्यु हो जाती है तब लोग रोने बैठ जाते हैं, दुखी होते हैं, बहुत चिल्लाते हैं। तब लोग पूछते हैं, भाई इतना मत दुखी हो, चिल्लाओ मत, कोई बात नहीं, शांति रखो। फिर वो कहते हैं, मैंने ऐसा कभी सोचा ही नहीं था कि ऐसा हो जाएगा। <laughs> तब ये बोलते हैं कि मैंने ऐसा कभी सोचा ही नहीं था। नहीं सोचा था ना, तभी तो दुखी हो रहे हैं। पहले सोचा होता तो आज इतना दुखी नहीं होते। तो आपकी कुछ मानसिक तैयारी हो जाती कि हाँ ऐसा भी होता है, ऐसा भी होगा, और सबके साथ होता है, सबके घर में होता है, तो हमारे घर में भी होगा, सबके घर में होगा। तो फिर इसमें आश्चर्य की क्या बात। आश्चर्य या दुख तब होता है जब कोई नई घटना हो, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, एक विचित्र सी घटना हो, तब आश्चर्य होता है। जो सामान्य घटना है, जो रोज़ होती है, कभी-कभी किसी, कभी ना कभी किसी ना किसी के घर में होती ही रहती है, तो वो तो फिर नॉर्मल हो गई ना, सामान्य हो गई। तो जो सामान्य घटना होती है, रोज़ होती ही रहती है, तो उस पर व्यक्ति को दुख भी नहीं होना चाहिए, आश्चर्य भी नहीं होना चाहिए। और प्राय ऐसा होता भी नहीं है। एक व्यक्ति ने कहा, आज तो मैंने स्नान किया, तो कौन सी आश्चर्य की बात है, सारी दुनिया रोज स्नान करती है, कोई नई बात है क्या? फिर इसमें आश्चर्य की क्या बात है? ये तो नॉर्मल है, सभी लोग नहाते हैं, तुम भी नहा लिए तो क्या मुसीबत आ गई, इसमें कूदने की क्या बात है। <laughs> हाँ तो फिर ठीक है। तो आश्चर्य होना चाहिए। वो कहे, मैं तीस दिन के बाद आज नहाया हूँ, तीस दिन तक नहीं नहाया। तब तो आपको आश्चर्य होना चाहिए अच्छा तीस दिन के बाद नहाया, लोग तो रोज़ नहाते हैं, ये अजीब सी बात है, ये सामान्य घटना से हटकर है, अलग सी घटना, तब तो आश्चर्य होना ठीक है, स्वाभाविक है। दुख भी हो, आश्चर्य भी हो, तब तो हो ना जब कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम हो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इंसिडेंट हो, तब तो ठीक है। पर जब लो, लोग सारे नहाते हैं और रोज़ ही नहाते हैं, तब कोई कहे साहब आज तो मैंने स्नान किया तो कौन सी बड़ी बात है? <laughs> ये कोई बड़ी बात नहीं। तो यदि हम रोज़ सोचते हैं ऐसा कि ये संसार अनित्य है, आज ये मर गया, कल वो मर गया, फिर वो मर गया, रोज़ समाचार आते हैं, तो कभी हमारे घर में भी कोई मर गया तो फिर इसमें रोने की क्या बात है, तो रोज़ की बात है, नॉर्मल बात। तब आपको दुख नहीं होगा, आश्चर्य भी नहीं होगा कि ये क्या हुआ, आपको कोई झटका नहीं लगेगा, कोई शौक नहीं लगेगा, आपको सामान्य जैसा लगेगा, जैसे रोज़ नहाते हैं, रोज़ खाते हैं, रोज़ सोते हैं, रोज़ पढ़ते लिखते हैं, रोज़ व्यायाम करते हैं, तो मरते भी हैं, रोज़ मरते हैं, तो कौन सी नई बात। तो ये बात समझाना चाहते हैं, इन बातों पर भी सोचें, फिर आपको दुख नहीं होगा और झटका भी नहीं लगेगा। तो ये बात थी तीन बात, तीन परिणामों में संयम करने से व्यक्ति भूत भविष्य की बातों को जान लेता है। प्रत्येक घटना को नहीं जान सकता वो, क्योंकि जीवात्मा कर्म करने में स्वतंत्र है, उसकी सब बातें हम नहीं जान सकते। हम मोटी मोटी तो जान लेते हैं, अनुमान लगा लेते हैं, प्रमाणों के आधार पर बहुत सी बातें हम जान लेते हैं। एक व्यक्ति ने अपने बेटे से कहा, बेटा मैं देख रहा हूँ इस बार तुम पास होने वाले नहीं हो, अभी तो परीक्षा ही नहीं हुई, <laughs> पहले ही देख लिया, ये भविष्य की बात है, अभी तो परीक्षा ही दो महीने बाद होगी, अभी से कह रहे हैं मैं देख रहा हूँ अब की बार तुम पास होने वाले नहीं हो। तो ऐसे भविष्य की बातें मोटी मोटी जानी जा सकती। और जो प्रकृति के अंदर नियम चल रहे हैं वो तो फिर बिल्कुल सटीक है, वो तो पक्के ही हैं, वो तो बच्चा भी जानता है भविष्य की बातें। जैसे पाँच दस दस साल के बच्चों को जो पाँचवीं कक्षा पास कर चुके उनको सबको मालूम है कि कल सुबह सूर्योदय होगा, हाँ या ना। अब देखो भविष्य की बात है और सबको पता है। दस साल के बच्चे को भी पता है कल सुबह सूर्योदय होगा, परसों भी होगा, अगले दिन भी रोज़ रोज़ ही होगा, और ये भविष्य की बात है। तो क्योंकि ये तो नियम पूर्वक चल रहा है, तो ऐसा मोटी मोटी बातें तो सब लोग जान सकते हैं भविष्य की, पर जो खास विचारणीय होती हैं, तीन परिणामों में संयम करने से बहुत सी बातें वो भी समझ में आ जाती। हाँ कैलाश जी बोलिए।
ट्रेवल करके ऐसे
ना, नहीं देख सकते। हमारे न्याय शास्त्र में लिखा है, ये साइंस वाले ऐसी बातें बोलते रहते कि हम टाइम मशीन बनाएँगे, आपको पचास साल पीछे ले जाएँगे, ये सब फालतू बात है। ये लोग टाइम को अभी समझे ही नहीं, टाइम को नहीं समझते, ऐसी कल्पनाओं में जी रहे हैं। टाइम कोई कोई गलियारा थोड़ी है जो आप गलियारे में दो मील पीछे चले जाएँगे। आप एक गलियारे में चलते आ रहे हैं और फिर आप दो मील पीछे चले जाएँगे, गलियारे में तो ऐसा हो सकता है, बट टाइम कोई गलियारा थोड़ी है जो ये था टाइम, वो रिवर्स नहीं होता है, वो आगे ही चलता है, वन वे, एक तरफ ही चलता है। तो ये समय के बारे में ठीक से नहीं जानते, ऐसे बोलते रहते हैं गलत बातें। तो समय के बारे में लिखा है, प्रत्यक्ष के बारे में, जो आप कह रहे हैं ना कि भूतकाल की बातें हम नहीं जान सकते क्या टाइम में पीछे जा कर के, तो न्याय दर्शन में लिखा है कि जो प्रत्यक्ष प्रमाण है वह केवल वर्तमान काल की वस्तुओं का ही हो सकता है, न भूत की वस्तुओं का न भविष्य की वस्तुओं का, उसका प्रत्यक्ष नहीं हो सकता। ये लिखा है हमारे यहाँ साफ। तो आप टाइम में पीछे कैसे चले जाओगे भूतकाल में? जा ही नहीं सकते। उन चीज़ों को नहीं देख सकते भूतकाल की, अनुमान लगा सकते हैं। अनुमान प्रमाण भूतकाल की वस्तुओं का भी होता है, वर्तमान का भी होता है, भविष्य का भी होता है। अनुमान तीनों कालों की वस्तुओं का होता है। प्रत्यक्ष केवल वर्तमान काल की वस्तु का होता है, न भूत की वस्तु का न भविष्य की। अभी पचास मकान बनेंगे, सिर्फ प्लॉट रखे हैं, बने नहीं अभी तक, तो जो बनेंगे क्या आप उनका आज प्रत्यक्ष कर सकते हैं? जब बने ही नहीं तो प्रत्यक्ष कैसे करेंगे? प्रत्यक्ष की शर्त है इंद्रियार्थ सन्निकर्षोत्पन्नम ज्ञानम प्रत्यक्षम। इंद्रिय और अर्थ के साथ सन्निकर्ष होना चाहिए। अब अर्थ है ही नहीं तो सन्निकर्ष कैसे होगा? जब सन्निकर्ष नहीं होगा तो ज्ञान नहीं होगा। इसलिए प्रत्यक्ष उसी के साथ हो सकता है जो वर्तमान में वस्तु उपलब्ध है और हमारा इंद्रिय से उससे कनेक्शन भी हो रहा है। अब यूँ तो दिल्ली भी उपलब्ध है वर्तमान में, पर हमारी आँख का कनेक्शन नहीं हो रहा, तो यहाँ बैठ के आप दिल्ली का सीन नहीं देख पाएँगे। हाँ, दीवार के पीछे का भी नहीं देख पाएँगे, भले ही बीस मीटर पे है, दीवार के पीछे वाला पदार्थ बीस मीटर की दूरी पर है, पर उससे सन्निकर्ष नहीं हो रहा, इसलिए वर्तमान में होते हुए भी आप उसका प्रत्यक्ष नहीं कर पाएँगे। इंद्रिय का और अर्थ का सन्निकर्ष होना चाहिए, ये शर्त है, तो प्रत्यक्ष होगा। ठीक है, हाँ जी बोलिए।
ऐसा बता जाए कि हम कुर्सी में खड़े हैं जो लाइट की गति है ना, एक लाख
हाँ जी हाँ जी। हाँ।
उससे भी ज़्यादा ज़ोर से ऊपर जाए बालक होए तो उसका पहले का जो गति है वो दिखाई देती है ऐसा
हाँ। हाँ। खाली बोलने की बात। लाइट की स्पीड से कोई चल ही नहीं सकता, जल जाएगा। लाइट की स्पीड से कोई चल ही नहीं सकता।
बराबर है बोलते हैं तो ऐसा लगता है कि बात सच है।
वो तो खाली कागज़ी बातें हैं, कागज़ी, कुछ बातें मैथमेटिकल होती हैं, वो कागज़ी बातें होती हैं, वो प्रैक्टिकल नहीं होती। मैथमेटिक्स भी एक लिमिट तक व्यवहारिक होता है, एक लिमिट के बाद वो व्यवहारिक नहीं रहता। प्रफुल्ल जी देख रहे हैं अच्छा ऐसा भी होता है क्या? <laughs> हाँ मैं उदाहरण सुनाता हूँ। एक मकान है, हमको एक मकान बनाना है, ठीक है? इसको सौ मजदूर बनाएँगे, मिस्त्री मजदूर सौ व्यक्ति तो ये सौ दिन में बन जाएगा। मान लो, कल्पना करते हैं, एक मकान है, उसको सौ व्यक्ति मिलकर बनाएँगे तो सौ दिन लगेंगे। अगर हम सौ की बजाय दो सौ कारीगर लगा दें तो कितने दिन में होना चाहिए, मैथ्स क्या कहता है? पचास दिन में। और हम चार सौ लगा दें तो पच्चीस दिन में, और आठ सौ लगा दें तो साढ़े बारह दिन में, और सोलह सौ लगा दें तो छः दिन में मकान बन जाएगा। <laughs> नहीं बनेगा। इसीलिए तो कह रहा था, एक लिमिट के बाद मैथ्स फेल हो जाता है, सिर्फ़ कागज़ी बातें रह जाती हैं, वो व्यवहारिक नहीं होती। एक सीमा तक वो काम करता है, ठीक है, पर वो आगे हमेशा नहीं चलता है। फिर एक व्यवहार व्यवहार की भी एक एक मजबूरी है, व्यवहार में छत को डालेंगे, उसको सूखेगी, उसमें टाइम तो लगेगा ना, तो छः दिन में थोड़ी बंगला बन जाएगा आपका। तो इसी तरह से ये जो कह रहे हैं ना, लाइट की स्पीड से अगर ज़्यादा स्पीड से कोई चले तो ये अब चल ही नहीं सकता। पहले तो इससे हाई स्पीड वाली कोई चीज़ उपलब्ध नहीं है। अब तक की साइंस के पास लाइट की स्पीड हाईएस्ट है, इससे तेज़ चलने वाली कोई वस्तु है नहीं। और अगर इतनी स्पीड पर कोई चले भी तो बाकी चीज़ों के साथ घर्षण इतना होगा, फ्रिक्शन इतना होगा, वो जल जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, जल जाएगा, टिक नहीं पाएगा वो। तो फिर पीछे जाने की तो बात ही क्या, वो खुद ही जल के ख़त्म हो जाएगा, देखने वाला ही नहीं रहा तो क्या देखेगा वो। हाँ जी बोलिए।
मन की गति लाइट की स्पीड से ज़्यादा।
हाँ वो बोलने के लिए है मन की गति। मन कोई भागता नहीं है ऐसे, शरीर से बाहर नहीं जाता है। मन काम करता है, अंदर ही रहता है, शरीर के अंदर ही। उसकी जो स्पीड है वो उस तरह की नहीं है जो ट्रेवलिंग स्पीड होती है, वैसी नहीं है। वर्किंग स्पीड है, काम करने की स्पीड है। जैसे सिलाई मशीन आपने देखी है? सिलाई मशीन जब चलती है तो जो सुई होती है ना, वो बहुत तेज़ी से ऊपर नीचे आती है, कपड़े को सिलती जाती है। तो जैसे उसकी स्पीड है ना वर्किंग, ऐसे मन एक ही जगह रहता है और वो काम बड़ी तेज़ी से करता है, ऐसे। बस ये है स्पीड उसकी, बाकी वो ऐसे ट्रैवल नहीं करता, तीन लाख किलोमीटर ट्रैवल नहीं करता, रहता शरीर के अंदर ही है। न्याय दर्शन में एक प्रसंग आया था कि शरीर से मन बाहर चला जाए तो बोले अगर बाहर चला गया तो आदमी धड़ाम से गिर पड़ेगा, <laughs> उसका होश ही खत्म हो जाएगा।
कहने का अर्थ ये है कि विचारों की स्पीड
हाँ, विचारों की स्पीड तेज़ है, ये ठीक, ये बात ठीक। हाँ जी, तो ये हो गई बात हमारी, तीन काल में तीन काल की वस्तुओं का ज्ञान हो हो जाता है जो तीन परिणाम में संयम कर ले। अब आगे चलते हैं, अगला सूत्र देखिए, सत्रहवां। बोलिए, शब्दार्थ प्रत्ययानाम इतरेतर अध्यासात संकर तत्प्रविभाग संयमात सर्वभूत रुत ज्ञानम। शब्द, अर्थ और प्रत्यय, तीन चीजें सूत्र में बताई, शब्दार्थ प्रत्यय। तो एक होता है शब्द जो मैं मुँह से बोल रहा हूँ, साउंड, ध्वनि जो मैं मुँह से बोल रहा हूँ और आप कान से सुन रहे हैं, इसका नाम क्या है? शब्द। मैंने बोला फोन, मोबाइल फोन, ये एक शब्द है जो मैंने मुँह से बोला, आपने सुन लिया, और ये उसका अर्थ है। वस्तु, अर्थ मतलब वस्तु। जिस वस्तु के लिए मैंने शब्द बोला था, मैंने कहा भाई अपना फ़ोन देना, तो जिस वस्तु के लिए मैंने ये शब्द बोला था अपना फ़ोन देना, वो वस्तु, ये अर्थ है। मुँह से बोला वो शब्द है, ये अलग चीज़ है, और ये वस्तु अलग चीज़ है शब्द से। और तीसरी चीज़ है प्रत्यय, ज्ञान। प्रत्यय का अर्थ क्या? ज्ञान। ज्ञान अलग चीज़ है। तीनों अलग अलग चीज़ें। मैंने शब्द क्या बोला? मोबाइल फ़ोन, ठीक है, क्या शब्द बोला? और ये क्या है? देखो दोनों सेम हो गए ना, शब्द भी वही, अर्थ भी वही। शब्द क्या है? मोबाइल फ़ोन, और अर्थ क्या है? Mobile phone.
और एक बच्चे से हमने पूछा, तुम्हें मोबाइल फ़ोन के बारे में जानकारी है? मोबाइल फ़ोन क्या होता है? बोले हाँ मैं जानता हूँ। क्या जानते हो? मोबाइल फ़ोन ऐसा होता है, छोटा सा होता है, हैं, पाँच छः इंच का होता है, लोग जेब में रख के घूमते हैं और इसमें जब बाहर से कॉल आता है तो वो ऑन करके, स्विच ऑन करके फिर बात करते हैं और इसके अंदर मैसेज भी आते हैं, वीडियो भी आते हैं, ऑडियो भी आते हैं, सब तरह के काम होते हैं इसमें। और बस नंबर डायल करो, आप कहीं भी बात कर सकते हैं सारी धरती पे, किसी भी देश में किसी भी व्यक्ति से कनेक्शन जुड़ जाना चाहिए तो आपकी बात हो सकती है। तो ये जो उसने आपको जानकारी दी, इसका नाम है ज्ञान। जो सारी इन्फॉर्मेशन दी, इसका क्या नाम है? ये किसके बारे में ज्ञान? Mobile phone. देखो तो ज्ञान भी मोबाइल फ़ोन के बारे में और अर्थ भी मोबाइल फ़ोन और शब्द भी मोबाइल फ़ोन। तो मोबाइल फ़ोन से संबंधित तीन बातें हुई, शब्द, अर्थ और ज्ञान। तो सूत्र में कह रहे हैं, शब्दार्थ प्रत्यय नाम इतरेतर अध्यासात। जब हम सुनते हैं मोबाइल फ़ोन के बारे में तो इन तीनों में घोलमाल हो जाता है, आपस में घुल मिल जाते हैं, पता नहीं चलता ये शब्द की बात कर रहे हैं या अर्थ की बात कर रहे हैं या ज्ञान की बात कर रहे हैं, किसके बारे में कह रहे हैं, क्योंकि शब्द भी मोबाइल फ़ोन है, अर्थ भी मोबाइल फ़ोन है और ज्ञान भी मोबाइल फ़ोन का है। तो तीनों चीज़ें आपस में घुल मिल जाती हैं। तो आम आदमी कंफ्यूज हो जाता है, ये क्या बोल रहा है, कि क्या कहना चाहता है, उसको समझ नहीं आता। परंतु जो भाषा विज्ञान का एक्सपर्ट है, इन तीनों में जो हाँ, संकर माने गोलमाल, मिक्स हो जाते हैं आपस में, घुल मिल जाते हैं। तत्प्रविभाग संयमात, इन तीनों के अलग अलग भाग में संयम करने से जो भाषा विज्ञान का एक्सपर्ट है वो तीनों को अलग अलग कर लेता है। जब कोई व्यक्ति कोई वाक्य बोलेगा तो उसको ध्यान से सुनेगा और उस पर संयम करेगा, ये क्या बोल रहा है। तो शब्द अलग है, अर्थ अलग है, ज्ञान अलग है। वो इन तीनों पर संयम करके तीनों को अलग अलग कर लेगा। और जब अलग अलग कर लेगा, उसको मालूम है कि शब्द क्या चीज़ है, अर्थ क्या चीज़ है, तो जिस व्यक्ति ने जो वाक्य बोला उसको ध्यान से सुनकर वो समझ जाएगा ये क्या कह रहा है। सर्वभूत रुत ज्ञानम, सब, सर्व माने सब, भूत का अर्थ है प्राणी, वैसे भूत का अर्थ प्राणी होता है सामान्य रूप से, और रुत का अर्थ है शब्द। रुत क्या अर्थ है इसका? शब्द। ज्ञानम जान लेता है, सब प्राणियों के शब्दों को जान लेता है।
तो अब कौआ क्या बोल रहा है? कुत्ता क्या बोल रहा है? वो सबकी भाषा नहीं समझता। एक परिवार में मैं गया हुआ था, उन्होंने कुत्ता पाल रखा था। तो मैंने देखा ये सारा दिन कुत्ते से बातें करते रहते हैं। <laughs> तो मुझे बड़ा आश्चर्य हुआ। मैंने कहा, ये कुत्ते से बात करते हैं, दही खानी है? <laughs> कुत्ता खड़ा हो गया। उन्होंने बोला, दही खानी है तो खड़े हो जाओ। वो कुत्ता खड़ा हो गया। मैंने कहा, यार अजीब बात है, ये तो समझता है बात आपकी। है? फिर उन्होंने कहा, बैठ जाओ, सिट डाउन, सिट डाउन। तो बैठ गया। फिर उसको पूछा, घूमने चलना है? तो जाओ बेल्ट लेकर आओ। अगर घूमने चलना है तो बेल्ट लेकर आओ, गले में जो पट्टा बांधते हैं ना। तो वो खड़ा हो गया और जाके पट्टा उठा लाया। मैंने कहा, यार ये अजीब बात है, तो सारी बात समझता है। तो आश्चर्य हुआ मुझे। मैंने उनसे पूछा कि ये आप जो जो बोलते हैं, अब कभी वो कुत्ता गलती करता है तो वो डांट भी लगाते हैं, कुत्ते को डांट लगाते हैं, वो बेचारा चुपचाप बैठ जाता है, हैं, डांट खा के वो भी दुखी हो जाता है। फिर वो कहते हैं अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है, अब नहीं डांटेंगे। ऐसे करते तो फिर खुश हो जाता है। मैंने कहा ये आपकी सारी बात समझता है? बोले हाँ, ये हमारी सारी बात समझता है, हम डांट लगाते हैं वो भी समझता है, हम प्यार से बोलते हैं वो भी समझता है, हम इसको घुमाने ले जाते हैं और कहते हैं बेल्ट ले आओ तो वो बेल्ट भी ले आता है, सब समझता है। फिर मैंने पूछा आप ये तो आपकी बात समझता है, आप भी इसकी भाषा समझते हैं? <laughs> बोले हम नहीं समझते। <laughs> ये क्या बोलता है हम नहीं समझते। एक और कुत्ता सामने आ जाए तो आपस में क्या भौं भौं करते रहते हैं, वो हमारी समझ में नहीं आता ये क्या बोलता है। तो मैंने कहा लो आपसे तो ज़्यादा बुद्धि इसमें है, फिर ये आपकी भाषा समझता है, आप इसकी नहीं समझते, आपसे तो ज़्यादा बुद्धि इसमें है। हम्म
प्राणी आपस में बात करते हैं।
ना, नहीं करते। इनकी भाषा नहीं होती जैसे हमारी भाषा होती है ना, मैं बोल रहा हूँ आप समझ रहे हैं। हमारी भाषा होती है, लैंग्वेज होती है, उसका व्याकरण शास्त्र होता है, सब सिस्टमेटिक है। कर्ता, कर्म, क्रिया, ये सब पूरा व्याकरण में सिखाया जाता है। तो ऐसा व्याकरण, ऐसी भाषा इन प्राणियों की नहीं होती। तो अब यहाँ पर भूत शब्द देख करके बहुत लोगों को भ्रांति हो गई कि सब मनु-, मनुष्यों के अलावा और प्राणियों की भी भाषा होती है और वो भी बोलते हैं, और जो योगी व्यक्ति है वो इन शब्द अर्थ ज्ञान में संयम करके वो सब प्राणियों की भाषा समझ लेता है। ये क्या बोल रहा है, मेरे पेट में दर्द है, मेरा सर दुख रहा है, मुझे शॉपिंग करनी है, मुझे बिस्किट खाना है, मुझे वो खाना है, पनीर खाना है। वो ऐसे नहीं बोलते मुझे पनीर खाना, वो तो भौ भौ करते हैं बस। हम आइडिया लगा लेते हैं ये क्या कह, कहना चा, क्या चाहता है, आइडिया लगा लेते हैं। और फिर रोज़ खिलाते हैं उनको तो पता भी चल जाता है इसको क्या पसंद है।
तो उन्होंने बताया कि जब हमें इससे कोई काम करवाना हो और हम कह रहे हैं कर ले काम, वो करता नहीं। तो जैसे आप छोटे बच्चों को लालच देते हैं ना तो जल्दी पढ़ाई कर ले तो ये मिठाई देंगे। <laughs> तो कुत्ते को भी लालच देते हैं, चलो चलो जल्दी करो तुम्हें पनीर खाने को मिलेगा। पनीर का नाम सुनते ही वो खड़ा हो जाता है, वो फटाफट काम कर देता है। तो वो तो हमारे शब्दों को सीख लेता है, कुछ याद कर लेता है, कुछ थोड़े शब्दों को, दही है, पनीर है, आदि आदि, तो वो समझ लेता है। पर हम उनकी ऐसी भाषा कोई नहीं होती, हम नहीं समझते उनके शब्दों को, बस आइडिया लगा लेते हैं। और वो भी जब कुछ भौंकना शुरू करते हैं परिस्थिति में, तो उनके भी पाँच दस सिग्नल होते हैं, बस वो सिग्नल से काम चलता है, बाकी भाषा नहीं होती है। <clears throat> आपने कभी नोट किया हो तो एक कुत्ता अगर भौंक पड़े ना रात को ग्यारह बजे बारह बजे, एक भौंका तो देखना जहाँ तक आवाज़ जाएगी दूसरा भी शुरू हो जाएगा, उसकी आवाज़ सुन के वो जहाँ तक जाएगी तीसरा शुरू हो जाएगा, वो दूर तक सारे कुत्ते बोलना शुरू कर देंगे। तो बस उनके सिग्नल होते हैं, संकेत होते हैं, इस तरह से उनका काम चलता है। तो ये लोगों को भ्रांति हो गई कि सारे प्राणियों की अपनी भाषा होती है और योगी व्यक्ति सबकी भाषा समझता है। ऐसा नहीं है। मैंने ऐसे कई कलाकार देखे हैं जो किसी खास प्राणी की भाषा को बार बार सुनते हैं और उनकी आवाज़ को वो नकल कर लेते हैं। दिल्ली में एक आदमी मैंने देखा, मैं एक अखाड़े में जाता था, वहाँ पर पहलवानों को इंग्लिश पढ़ाने। <laughs> वो प्राइमरी लेवल की इंग्लिश पढ़ते थे मुझसे, और मेरे पास खाने को नहीं था, मैं घर छोड़ चुका था। <laughs> तो मैं सोचता था खाना कहाँ खाऊं, तो कुछ पहलवान मेरे मित्र थे, तो मैं उनके अखाड़े में चला जाता दोपहर में, एक आध घंटा उनको इंग्लिश पढ़ा देता था, थोड़ी थोड़ी मोटी मोटी, और फिर वो मुझे खाना खिला देते थे। तो उस अखाड़े में एक व्यक्ति आया और उसने कहा मैं थोड़ी देर में अभी कौए इकट्ठे कर सकता हूँ। मैंने कहा अच्छा, ऐसी कलाकारी है आपके पास? बोला है, मैं देखो अभी आपको दिखाता हूँ। तो उसने फटाफट अपनी आवाज़ निकालनी शुरू की कौओं वाली, उसने अभ्यास कर रखा था। तो एक दो मिनट तक कौवे की आवाज़ में बोलता रहा, और बस उसके बाद तो पचासों कौवे इकट्ठे हो गए, वहाँ मंडराने लगे। हाँ, चारों तरफ से कौवे आने लगे, कोई इधर से आ रहा है, कोई उधर से आ रहा है। तो मैंने कहा ये कैसे किया? बोला मैं इनकी आवाज़ को पहचानता हूँ और मैं उसकी नकल करता हूँ, तो इन कौवों को ऐसा लगता है कि कोई हमारा साथी बोल रहा है। कौवों में इस तरह का संगठन होता है, एक कौवा मर जाए ना और कोई दूसरा उसको देख ले कि ये कौवा मर गया है, तो आवाज़ निकाल निकाल के वो सैकड़ों कौवे इकट्ठे कर लेगा, जैसे आपकी शोक सभा होती है। <laughs> बेसणु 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 पे सब आते हैं ना बैठने। <laughs> इनका भी बेसणु होता है। <laughs> सारे इकट्ठे हो जाते हैं वहाँ, अपनी शोक सभा मनाते हैं कि हमारा साथी मर गया। तो अब इसका ठीक अर्थ ये है कि जो व्यक्ति शब्द को, अर्थ को और ज्ञान को तीनों को अलग अलग करना जानता है। जैसे मैंने अभी बताया कि जो हम मुँह से बोल रहे हैं, इसका नाम क्या है? शब्द। मोबाइल फ़ोन, ये शब्द है। और ये क्या है? ये अर्थ है। इस शब्द का ये अर्थ है। तो जो व्यक्ति इस तरह से एनालाइज करना जानता है, तीनों को अलग अलग विभाजन करना जानता है कि शब्द क्या है, अर्थ क्या है और ज्ञान क्या है, जो इतना जानता है, फिर वो किसी व्यक्ति की भी भाषा सुनेगा तो वो तीनों भागों को जानने के कारण वो समझ जाएगा ये शब्द के बारे में कह रहा है या अर्थ के बारे में कह रहा है या ज्ञान के बारे में कह रहा है, किस विषय में कह रहा है, वो सारी बात समझ लेगा, वो मार नहीं खाएगा। और बाकी आम लोग जो है वो भ्रांति में पड़ जाते हैं, उनको समझ नहीं आता ये क्या बोलने वाला क्या बोल रहा है, क्योंकि उन्होंने तीन भागों में संयम नहीं किया। वो शब्द और ज्ञान को अलग अलग नहीं समझते, इसलिए वो इतना स्पष्टता से नहीं समझ पाते। तो ये भी एक अच्छी सिद्धि है। तो भाषा विज्ञान पढ़ो, उस पर मेहनत करो, और शब्द क्या होता है उसको अलग से जानो, अर्थ क्या होता है उसको अलग से जानो, और ज्ञान क्या होता है उसको अलग से जानो। तीनों में भिन्नता है, पर ये तीनों क्योंकि वही सेम चीज़ है इसलिए घुल मिल जाते हैं। मोबाइल फ़ोन शब्द भी वही, और मोबाइल फ़ोन अर्थ भी वही, और ज्ञान भी उसी के बारे में, इसलिए तीनों में घोलमाल हो जाता है। हाँ जी बोलिए, स्पष्ट है? तो एक व्यक्ति ने कहा कि आज शाम को वर्षा आएगी। क्या बोला? क्या समझे? आज शाम को वर्षा आएगी। हाँ भतीजी आएगी, उसकी वर्षा उसका नाम है। वो तो कह रहा था भतीजी के बारे में, आज शाम को मेरी भतीजी आएगी, उसका नाम वर्षा है। और दूसरे वाले ने समझा कि आज शाम को पानी बरसेगा, उसने वर्षा का अर्थ वो लगा लिया। तो अर्थ लगाते समय देखो ना, बादल बादल हैं या नहीं, बरसात का मौसम है या जनवरी का महीना है, कोई बादल एक भी नहीं दिख रहा आकाश में, फिर वर्षा कहाँ से आ जाएगी? तो ये सब बातें देख करके वो पूरा विचार कर लेता है और समझ जाता है ये वर्षा आएगी, क्या कह रहा है, इसके वाक्य से क्या अर्थ निकालना चाहिए, वर्षा आएगी शाम को। तो इस प्रकार से वो तीनों भागों में संयम करके सब बात समझ लेता है। ये एक अच्छी उपलब्धि है, बढ़िया सिद्धि है। तो जो मेहनत करता है उसको ये बात समझ में आती है।
ठीक है जी? <clears throat> तो वाक्यों को, शास्त्रों को बार बार पढ़ने से फिर वो कुशलता बढ़ती जाती है और फिर वाक्यार्थ समझ में आने लगता है। उसके लिए एक कारण ये भी है कि उसको बार बार पढ़ना चाहिए, फिर बार बार विचार करना चाहिए, प्रसंग को देखना चाहिए। तो ऐसे करते करते व्यक्ति को वो भाषा समझ में आने लगती है। चलिए आगे चलते हैं अट्ठारहवां सूत्र। बोलिए, संस्कार साक्षात करणात् पूर्व जाति ज्ञानम। संस्कारों में संयम करने से, साक्षात करने से, संस्कारों का साक्षात्कार करने से, अर्थात किसी व्यक्ति के संस्कारों को अच्छी तरह ऑब्जर्व करने से, उसका परीक्षण निरीक्षण करने से क्या होता है? पूर्व जाति ज्ञानम, उसके पूर्व जन्म का ज्ञान हो जाता है। पूर्व जन्म का पता चल जाता है ये पिछले जन्म में क्या था। तो इसमें भी लोगों को बहुत सारी भ्रांति है, बहुत लोगों को संशय है कि व्यक्ति अपने पूर्व जन्म की जानकारी कर लेता है या दूसरे के जन्म की जानकारी कर लेता है। महर्षि दयानंद सरस्वती जी ऐसा नहीं मानते कि कोई व्यक्ति अपने या दूसरे के पूर्व जन्म को जान ले कि पिछले जन्म में ये घोड़ा था, ये गधा था। <laughs> ऐसा नहीं जान सकता। ये जापान में था या जर्मनी में था या लखनऊ में था या लुधियाना में था, पिछले जन्म में क्या था, घोड़ा था, गधा था, मनुष्य था, बकरी था, उल्लू था, क्या था, कोई नहीं जान सकता। वह को थोड़ी बहुत कर सकते हैं, वह कर सकते हैं, सकता। इतना सख्त मना कर दिया। जानना चाहे तो भी नहीं जान सकता। इतना क्लियर हो गया ना, अब तो कोई अपवाद भी नहीं बचा, अपवाद भी खत्म कर दिया। कोई जानना भी चाहे तो भी नहीं जान सकता। ये बात परमेश्वर के जानने योग्य है, जीव के नहीं, ऐसा लिखा है। और ये भी लिखा है कि ये ईश्वर की बहुत अच्छी व्यवस्था है जो हम पिछले जन्मों की बातें भूल जाते हैं, ये बहुत अच्छी बात है। फिर लिखा है इसी के कारण जीव सुखी है। वो पिछले जन्म की बातें भूल जाता है, इसी वजह से वो सुखी है, ठीक ठाक जी रहा है। यदि उसको पूर्व जन्म की बातें याद आ जाती तो जीव पिछले जन्मों के दुखों को देख देख कर दुखी होके मर जाता, ऐसा लिखा है।
पिछले जन्म के दुखों को देख देख कर पागल हो जाता और मर जाता, जी नहीं पाता। हम देख रहे हैं इसी एक जन्म में लोग इतने परेशान हैं, वो जीना नहीं चाहते, इसी जन्म में सुसाइड कर रहे हैं। एक व्यक्ति इसी जीवन में इतने दुख आ जाते हैं, समस्याएँ आ जाती हैं, वो घबरा जाता है, उनसे लड़ नहीं पाता और घबरा करके वो सुसाइड कर लेता है। आपने भी आत्महत्या की घटनाएँ सुनी होंगी, सुनी है ना? हाँ, अखबार में, रेडियो में, टीवी में कहीं ना कहीं इधर उधर सूचना आती रहती है। जब एक ही जन्म में आदमी इतना दुखी है और वो घबरा जाता है और कोई कांकरिया में कूद के मरता है, कोई दूसरी नदी में कूद के मरता है, कोई बिजली का तार पकड़ लेता है, कोई दसवीं मंजिल से कूद के गिरता मरता है, कोई जहर पी के मरता है। जब एक ही जन्म में आदमी घबरा जाता है और मरना चाहता है और मर जाता है, तो पिछले आठ दस जन्म की बातें और याद आ जाएं तो कैसे जिएगा? तो शास्त्र तो ये कहता है कि जो दुखदायक घटनाएं हैं उनको याद मत करो। क्या बोला? आपके जीवन में बचपन से लेकर अब तक जितनी दुखदायक घटनाएं हुई, जितना अन्याय हुआ, उनको भूल जाओ, उनको बार बार याद मत करो। क्या हुआ? फ्यूज उड़ गया? फ्यूज उड़ गया लगता है, वो, वो ट्रिप ट्रिप हो गया लगता है। चिंता मत करिए, पिछला याद आ भी जाए तो उससे क्या फ़ायदा है? नुकसान तो गारंटी है, नुकसान तो पक्का ही होगा, फ़ायदा कुछ नहीं होगा। इसलिए पुरानी बातें भूल जाइए, वही अच्छा है। तो यहाँ जो लिखा है पूर्व जाति ज्ञानम, इसका अनुमान तो हो सकता है, संभावना की जा सकती है। जैसे एक व्यक्ति का दिमाग बहुत तेज़ चलता है, फटाफट चलता है, एक बात समझाओ दो बात अपने आप निकाल लेता है।
तो इस संस्कार का अध्ययन करने से, उसकी इस योग्यता का अध्ययन करने से हम ये संभावना कर सकते हैं, ये पिछले जन्म में भी कोई अच्छा बुद्धिमान रहा होगा। इसका दिमाग मैथ्स में फटाफट चलता है, किसी का इंजीनियरिंग में अच्छा चलता है दिमाग, किसी का गीत संगीत में अच्छा चलता है। तो इससे हम अनुमान कर लेते हैं भाई इसके कुछ पूर्व जन्म के संस्कार हैं जिनके कारण ये इस दिशा में फटाफट प्रगति करता है। ऐसे संस्कारों में संयम करने से पूर्व जन्म की संभावना हो जाती है। और कभी-कभी कुछ बच्चे होते हैं जिनका दिमाग बहुत स्लो चलता है, बार-बार समझाना पड़ता है, भूल जाते हैं, याद नहीं रखते, ध्यान नहीं देते, लापरवाही करते हैं। तो जिनको बार-बार समझाना बताना पड़ता है फिर भूल जाते हैं, या दिमाग स्लो होता है, समझने में देर लगती है, एक ही बात को तीन-तीन बार समझाना पड़ता है। तो लोग परेशान दुखी होकर कहते हैं कि गधा ही <laughs> ये पिछले जन्म में भी गधा ही था। <laughs> ऐसा कह देते हैं मुहावरे की भाषा में, बाकी ज़रूरी नहीं है वो गधा ही रहा हो। चलिए, ये हो गई पूर्व जाति की बात। अगला सूत्र देखिए उन्नीसवां, बोलिए प्रत्ययस्य परचित्त ज्ञानम। वैसे प्रत्यय का अर्थ है विचार, ज्ञान। दूसरे व्यक्ति के विचारों में संयम करने से, उसका गहराई से निरीक्षण परीक्षण अध्ययन करने से पर चित्त ज्ञानम, दूसरे के चित्त का पता चल जाता है। ये सारा मनोविज्ञान, साइकोलॉजी की बातें चल रही हैं। ये जो दो तरह के डॉक्टर होते हैं, एक साइकोलॉजिस्ट होते हैं, एक साइकियाट्रिस्ट होते हैं, एक मनोवैज्ञानिक होते हैं, एक मनश्चिकित्सक होते हैं। वो दवाई ववाई भी देते हैं, बात समझते हैं, दूसरे की पूरी कहानी सुनते हैं, फिर उसकी स्थिति का अध्ययन करके उसको कुछ दवाई भी देते हैं, कुछ बातें भी बताते हैं, काउंसलिंग करते हैं। तो ये सारा मनोविज्ञान। तो ये प्रत्यय से परिचित ज्ञानम, ये साइकोलॉजी की बात। जब हम किसी व्यक्ति के साथ बैठते हैं, उससे बातें करते हैं, उसके विचारों को जान लेते हैं, समझ लेते हैं, बार बार उस पर उसकी बातें बार बार रिपीट होती हैं, तो हम बार बार सुनते रहते हैं, तो उसका अध्ययन करते हैं, तो हमें पता चल जाता है ये बहुत क्रोधी आदमी है, ये बहुत द्वेषी आदमी है, ये बहुत स्वार्थी आदमी है। पता चलता है ना, ये स्वार्थी आदमी है, ये परोपकारी है, <clears throat> ये बड़ा फैशन में रुचि रखता है। एक व्यक्ति ने कहा भाई मैं जूते लेने जा रहा हूँ, तो उसके साथी ने कहा कौन से जूते लाएगा? बोला ब्लैक कलर के। उसने पूछा क्यों? बोले मेरे वाइट कपड़े हैं, ब्लैक कलर के लाऊँगा तो कॉन्ट्रास्ट अच्छा जमेगा ना। <laughs> कपड़े वाइट और जूते ब्लैक, कॉन्ट्रास्ट बढ़िया जमेगा ना। तो अब उसकी बात से पता लग गया ना इसको फैशनबाजी में रुचि है, ये प्रदर्शन करना चाहता है। तो इस तरह से दूसरे के मन का पता चल जाता है, इसकी वृत्तियाँ कैसी हैं, उसकी बातों से पता चल जाता है। मोटा मोटा आम आदमी भी पकड़ लेता है, पर जो योगी व्यक्ति है जिसका सारा दिन यही काम है, जो सारा दिन यही टॉपिक पे चिंतन करता है, इसका खूब गहराई से अध्ययन करता है, वो फटाफट पकड़ लेता है। इसका मन कैसा है, इसके मन में राग अधिक है या द्वेष अधिक है या स्वार्थ अधिक है या परोपकार अधिक है या क्या है, वो खूब अच्छे अच्छी तरह समझ लेता है। तो इस सूत्र में ये बताया कि व्यक्ति के विचारों में संयम करने से, उसका विश्लेषण करने से उसके मन का पता चल जाता है, ये रागी है, द्वेषी है, क्रोधी है, लोभी है, स्वार्थी है, कैसा है। तो ये भी ठीक है, अच्छी बात है, ये भी एक सिद्धि है। बीसवां सूत्र बोलिए, न च तत् सालंबनम तस्य अविषयी भूतत्वात्। जब वो संयम करने वाला व्यक्ति दूसरे के विचारों में संयम करता है, उसको एनालाइज करता है, विश्लेषण करता है, तो उसको ये तो पता चल जाता है कि इसको राग है, इसके मन में द्वेष ज़्यादा है, ये जलता भूनता रहता है सारा दिन, उसको कोसेगा, उसको कोसेगा, कभी बिजली वालों को गाली देगा, कभी पानी वालों को, रेलवे वालों को, कभी किसी डिपार्टमेंट को गालियाँ देता रहता है सारा दिन। ये इसकी बुद्धि खराब है, ये चिड़चिड़ा आदमी है। तो ऐसा तो पता चल जाता है, पर वो किस किस के प्रति कैसा कैसा द्वेष रखता है वो हर चीज़ को नहीं समझता, नहीं जान सकता, क्योंकि वो उसके संयम का विषय नहीं है। तस्य अविषयी भूतत्वात्, वो उसका विषय नहीं है। मोटा मोटा जान लेता है कि इसके मन में दुनिया वालों के प्रति कहीं राग है, कहीं द्वेष है, ऐसे तो पता चल जाएगा, पर कितनी वस्तुओं में राग है वो सारा नहीं समझ पाएगा, उसकी सीमा होती है समझने की। और इतना टाइम भी किसके पास है जो इतना पीछे लगा रहा है किसी के, <laughs> घंटों तक या महीनों तक उसका खोजबीन चलता रहे, इतना समय भी नहीं किसी के पास। हाँ जी ठीक है, वस्तुओं का ज़्यादा पता नहीं चलता, लेकिन मन कैसा है ये पता चल जाता है, रागी, द्वेषी, स्वार्थी, लोभी, ये पता चल जाता है। हाँ जी।
यानी जैसे आपने बताया कि एक सीमित मात्रा में हम भूत और भविष्य को जान क्या ये अर्थ रहित है?
हम्म।
से कुछ इंगित करती है।
हस्तरेखा में कुछ नहीं लिखा कि ये कितनी उम्र जिएगा, इसके कितने बच्चे होंगे, इसके जीवन में कितनी दुर्घटनाएँ आ रही हैं, ये कुछ नहीं लिखा। ये सब व्यर्थ बातें।
हाँ, तो एक बात देखी गई है, जिसके हाथ में हस्तरेखा नहीं है वो ब्रेन डेड पाया
हम्म। कैसा?
ब्रेन डेड मतलब वो बचपन से ही मतलब उसका
अच्छा, ब्रेन, डेड ब्रेन। अच्छा अच्छा। रेखा तो सबके हाथ में होती है, जिसका दिमाग काम नहीं करता।
बच्चे के हाथ में रेखा नहीं पाई गई बचपन में, जन्म लेते ही समय।
ऐसा होता नहीं, ऐसा कोई नहीं होता। सब बच्चों के हाथ में रेखाएँ होती हैं। ये रेखाएँ कैसे बनती हैं और क्यों बनती हैं? इसका कारण है कि बच्चा जब गर्भ में होता है माता के, तो मुट्ठी बंद होती है, सबकी मुट्ठी बंद होती है। तो मुट्ठी बंद होने के कारण वहाँ पर लकीरें पड़ जाती हैं। जैसे ये कपड़ा है, उदाहरण के लिए ये कपड़ा है, ये यदि ऐसे सीधा रहेगा तो इस पर सिलवट नहीं आएगी, लेकिन हम इसको ऐसे करके यूँ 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 घुमा दें, अगर ऐसे ज़ोर से ऐसे मरोड़ दें और कुछ देर तक पकड़े रखें तो इसमें सिलवट आ जाएगी कि नहीं? तो जैसे यहाँ सिलवट आ गई, लकीर आ गई, तो ऐसे मुट्ठी बंद रहती है महीनों तक, तो वहाँ भी लकीरें छप जाती हैं। वो लकीरें बस मुट्ठी बंद होने के कारण होती हैं, बाकी उसका हमारे भविष्य की घटनाओं से कोई संबंध नहीं है, उससे कोई लेना देना नहीं है। ये जो पामिस्ट्री बोलते हैं ना, हस्तरेखा विज्ञान, ये सब गड़बड़ है, ऐसा कुछ नहीं है। हाँ जी, आगे चलें, अगला सूत्र देखिए, इक्कीसवां। बोलिए, काय रूप संयमात तदग्राह्य शक्ति स्तंभे चक्षु प्रकाश असंप्रयोगे अंतर्धानम। आजकल का जो भौतिक विज्ञान है, मॉडर्न साइंस, उसके सिद्धांत कुछ अलग हैं और हमारे दर्शन शास्त्रों के सिद्धांत कुछ अलग हैं। कहीं कहीं पर अंतर भी है, बहुत जगह पर समानता है, कहीं कहीं पर अंतर भी है। उदाहरण के लिए हमको ये कुर्सी रखी है, कुर्सी दिख रही है, आप भी देख रहे हैं, मैं भी देख रहा हूँ, कुर्सी को देख रहे हैं हम। <clears throat> तो कोई वस्तु हमें कैसे दिखती है उसके बारे में मॉडर्न साइंस का विचार कुछ अलग है और हमारा कुछ अलग है। मॉडर्न साइंस ये कहती है कि ये जो बल्ब से लाइट जा रही है, या दिन में सूर्य की रोशनी आ रही है, वो उस वस्तु पे पड़ती है और वहाँ से प्रकाश वस्तु से टकराकर परावर्तित होता है, रिफ्लेक्ट होता है और हमारी आँख में आता है। और उसके कारण वो कुर्सी दिखती है, दीवार दिखती है, स्कूटर दिखता है, कार दिखती है, जो भी चीज़ दिखती है वो सूर्य का प्रकाश या दूसरा कोई भी प्रकाश उस पर पड़ता है, फिर वो परावर्तित होकर हमारी आँख में आता है, तब हमको दिखता है। मॉडर्न साइंस ऐसा कहती है। अपना वैदिक दर्शन ये कहता है कि सूर्य का प्रकाश तो होना ही चाहिए। ट्यूब का प्रकाश, बल्ब का प्रकाश, कोई भी प्रकाश जिस वस्तु को हम देखना चाहते हैं उस पर बाह्य प्रकाश तो होना ही चाहिए, ये ठीक बात। परंतु दर्शन शास्त्र ये कहता है कि हमारी आँख से किरणें भी निकलती हैं जो उस वस्तु पर जाकर टकराती हैं। मान लो हम कुर्सी को देख रहे हैं तो हमारी आँख से भी किरणें निकल रही हैं और बाहर की लाइट भी वहाँ जा रही है, वो लाइट उसको प्रकाशित करती है और आँख से जो किरणें निकलती हैं वो वस्तु पे जाके टकराती हैं, फिर उसका फ़ोटो खींचती हैं और वो उस वस्तु का फ़ोटो खींच के लाती हैं वापस आँख में। <clears throat> और वो फिर आँख के अंदर से जो फ़ोटो आकर के मन के ऊपर छपती है। जैसे स्क्रीन होती है, टीवी की स्क्रीन होती है, उस पर फ़ोटो दिखती है ना, तो मन की एक स्क्रीन होती है जिस पर वो बाहर से फ़ोटो आके छपती है और आत्मा उसको देखता है वहाँ। अपने यहाँ दर्शन में ये सिस्टम बताया दर्शन शास्त्रों में। तो अब इस सूत्र में वही बात कह रहे हैं। सूत्र में देखिए चक्षुष प्रकाश लिखा है, पुस्तक में देखिए, काय रूप संयमात तदग्राह्य शक्ति स्तंभे चक्षुष प्रकाश लिखा ना, चक्षु प्रकाश। ये चक्षु प्रकाश है जो आँख से किरणें निकलती हैं। तो हमारी आँख से किरणें निकली, कुर्सी पर गई, कुर्सी का फोटो खींचा और वापस लाई, तो हमको दिखाई दिया, हमको ये दिखाई दिया कि सामने कुर्सी है। अब मान मान लो आपको देखूँ तो मेरी आँख की किरणें निकलेंगी, आपके शरीर पे टकराएंगी, उसका फ़ोटो खींचेंगी और वो वापस लाएंगी, तब मुझे पता चलेगा सामने कोई बैठा है। तो किरणों के माध्यम से वो हमको दर्शन होता है किसी भी वस्तु का, ऐसा कह रहे हैं। अब योगी व्यक्ति क्या करता है, वो क्या करता है, काय रूप संयमात, अपने शरीर का जो रूप है, रूप मतलब विजिबिलिटी, जो हमको आँख से दिखता है, जो हमको आँख से दिखता है उसका नाम क्या है, रूप। नेत्र का विषय है रूप। तो योगी क्या करता है, वो अपने शरीर के रूप को संयम करता है, काय रूप संयमात, इस रूप गुण में संयम करता है। और तदग्राह्य शक्ति स्तंभ है, जब आपकी आँख मुझे देखेगी तो आपकी किरणें आएँगी ना यहाँ तक। इससे टकराएँगी तभी तो फ़ोटो खींच के जाएँगी वापस। तो योगी क्या करता है, इसमें जो दिखने की शक्ति है उसको रोक लेता है। जैसे कोई पर्दा ढक दे ना, ऐसे पर्दा ढक दे। अगर कोई यहाँ पर्दा लगा दें तो फिर आप मुझे नहीं देख पाएँगे, क्योंकि आपकी किरणें मेरे शरीर तक टकराएँगी नहीं, पर्दे ने उसको ढक लिया, पर्दे ने आपकी किरणों को रोक लिया। तो वो ऐसे पर्दा जैसा बना देता है शरीर के ऊपर अपने, इसकी जो ग्राही शक्ति है उसको वो ढक देता है। और फिर क्या होता है, सामने वाले की चक्षुष प्रकाश असंप्रयोग है, वो कनेक्ट ही नहीं होता, योगी के शरीर से कनेक्ट नहीं होता, और न होने पर अंतर्धानम, वो योगी अदृश्य हो जाता है, वो दिखता ही नहीं, सामने बैठा है और दिखता नहीं, अदृश्य हो जाता है। ये एक सिद्धि बता रहे हैं, पर ऐसी बात हमको अभी तक जची नहीं, ऐसी बात ठीक नहीं लगती कि योगी के पास इतनी कोई योग समाधि से ताकत आ जाती हो कि अपने शरीर के रूप गुण को वो ब्लॉक कर दे और सामने वाले की आँख की किरणों को यहाँ टच ना होने दे, सन्निकर्ष ना होने दे, ऐसी योग्यता अभी तक समझ में नहीं आई। कोई ऐसा करता होगा कोई? हाँ, पर्दा डाल के तो मैंने देखा है, ये जादूगर के लाल <laughs> यही करता है और क्या करता है, कार को गायब कर देगा, कार में चार सवारी बजाए बिठाएगा, हॉर्न बजाएगा, फिर लाइट दिखाएगा, देखो असली कार है, फिर चार व्यक्ति भी बिठा देगा और एक झटके में कार गायब हो जाएगी। तो वो तो चालाकी से करता है, पर्दा डाल देता है, सब गायब हो जाता है, दिखता नहीं कुछ भी। पर योगी कोई समाधि से ऐसा करता हो, ऐसा नहीं जचता। चलिए अगला सूत्र देखते हैं, बाईसवां। सोपक्रमम निरूपक्रमम च कर्म तत्संयमात् अपरांत ज्ञानम अरिष्टेभ्यो वा। इस सूत्र में बता रहे हैं दो प्रकार के कर्म होते हैं। एक कर्म का नाम है सोपक्रमम, क्या नाम? और दूसरा निरूपक्रमम, निरूपक्रमम। चलो मैं हटा दो, हिंदी में बोलते हैं सोपक्रम, निरूपक्रम। <clears throat> तो ये दो तरह के कर्म होते हैं। सोपक्रम का अर्थ है शीघ्र फल देने वाले, जल्दी फल देने वाले। ऐसे कर्म होते हैं जिनका फल के साथ सीधा संबंध होता है और जल्दी फल मिलता है। और दूसरे <clears throat> निरूपक क्रम जो देर में फल देते हैं, इनडायरेक्ट फल देते हैं, सीधा नहीं देते, घूम घुमा कर देते हैं।
इस तरह से दो प्रकार के कर्म हुए, जल्दी फल देने वाले और देर से फल देने वाले। उदाहरण के लिए, व्यायाम करने से आयु बढ़ती है, हाँ या ना? तो व्यायाम करते हैं, शक्ति बढ़ती है तो आयु बढ़ती है, तो ये सीधा संबंध है इसका। व्यायाम और आयु का सीधा संबंध है, ये है सोपक्रम। सीधा फल देने वाला, जल्दी फल देने वाला, जैसे जैसे व्यायाम करते जाएँगे आयु बढ़ती जाएगी। व्यायाम करने से आयु बढ़ती है, ब्रह्मचर्य का पालन करने से आयु बढ़ती है, व्यक्ति स्वस्थ बलवान रहता है ब्रह्मचर्य का पालन करने से, सात्विक भोजन खाने से आयु बढ़ती है, शुद्ध भोजन खाने से आयु बढ़ती है, समय पर खाने से आयु बढ़ती है, जल्दी सोना जल्दी उठना, ये सब काम करने से आयु बढ़ती है। तो ये आयु बढ़ाने वाले कर्म हैं जो शीघ्र फल देते हैं या सीधा कनेक्शन है जिसका आयु से, आयु बढ़ाने से। ऐसे कर्मों को क्या बोलेंगे? सोपक्रम। क्या बोलेंगे? सोपकर, सोपक्रम कर्म। ये इस तरह के कर्म हैं। दूसरे हैं निरूपक्रम कर्म। वो इनका आयु फल से सीधा संबंध नहीं है, थोड़ा घूम फिर के है, इनडायरेक्ट। जैसे जैसे एक व्यक्ति यज्ञ करता है, यज्ञ करना अच्छा काम है, शुभ कर्म है, यज्ञ करने से भी आयु बढ़ती है। सच बोलता है, एक आदमी सत्य बोलता है, उससे भी आयु बढ़ती है। ये निरूपक्रम कर्म है। सत्य बोलने से आयु के साथ डायरेक्ट संबंध नहीं है, इनडायरेक्ट है, थोड़ा घूम करके है। कैसे घूम करके है? जब आदमी सच बोलता है तो उसके अंदर डर नहीं होता, भय नहीं होता, निर्भय होता है। जो सत्यवादी होता है वो निर्भय होता है, डरता नहीं, घबराता नहीं, चिंता नहीं करता, टेंशन नहीं करता, मस्त रहता है, स्वस्थ रहता है, प्रसन्न रहता है सत्यवादी। अब जब व्यक्ति डरता है, कमज़ोर, घबराता है, चिंता करता है, तो उसके बॉडी के अंदर नुकसान होता है। शरीर में कई तरह के रोग पैदा होते हैं जो उसकी आयु को कम करते हैं। और जो सत्य बोलता है, घबराता नहीं, डरता नहीं किसी से, पूरा उत्साह में रहता है, खुश रहता है, प्रसन्न रहता है, तो उसके शरीर में वृद्धि होती है, विकास होता है, उसके कारण उसकी आयु थोड़ी सी बढ़ जाती है। तो इस तरह से ये थोड़ा सा घूम करके फल देता है, निरुपक्रम कर्म। तो ईश्वर का ध्यान करना, सत्य बोलना, ईमानदारी से जीना, ये सारे कर्म हैं जो आयु को तो बढ़ाते हैं, पर थोड़ा इनडायरेक्टली बढ़ाते हैं। माता पिता की सेवा करना, फिर उनसे आशीर्वाद मिलता है, उससे हमारी आयु बढ़ती है। महर्षि मनु जी ने लिखा है, नित्यम वृद्धोपसेविन चत्वारि तस्य वर्धन्ते आयुर्विद्या यशोबलम। जो बड़ों का आदर सम्मान करता है, सभ्यता से रहता है, अनुशासन में रहता है, उनके आदेश निर्देश का पालन करता है, उसकी चार चीज़ें बढ़ती हैं, उसमें एक आयु भी है, विद्या है, यश और बल। तो इस प्रकार से दो तरह के कर्म हैं। अब कह रहे हैं सोपक्रमम निरुपक्रमम च कर्म, दो तरह के कर्म हैं। तत्संयमात, जब कोई योगी व्यक्ति किसी दूसरे के कर्मों में संयम करता है, उसका ऑब्जर्वेशन करता है, ये किस तरह के काम कर रहा है, अंडे मांस खाता है, शराब पीता है, तो पता चल जाएगा इसकी आयु कम हो जाएगी। और व्यायाम करता है, ब्रह्मचर्य का पालन करता है, शुद्ध शाकाहारी भोजन खाता है, तो पता चल जाएगा इसकी आयु बढ़ेगी। तो ये सब ऑब्जर्वेशन करने से, उसका निरीक्षण परीक्षण संयम करने से योगी व्यक्ति को पता चल जाता है। किसका पता चल जाता है? अपरांत ज्ञान। अपरांत कहते हैं मृत्यु। तो मृत्यु का ज्ञान हो जाता है, उसको पता चल जाता है ये लंबा जिएगा। ये व्यायाम करता है, ब्रह्मचर्य का पालन करता है, हवन करता है, स्वाध्याय करता है, संयम से रहता है, शाकाहारी भोजन खाता है, तो इसकी आयु बढ़ेगी, इसकी मृत्यु दूर है। इस तरह से उसको पता चल जाता है। और इससे उल्टे काम करे तो पता लग जाता है ये लंबा नहीं जिएगा। ये सिगरेट पीता है, शराब पीता है, जुआ खेलता है, चोरी करता है, झूठ बोलता है, तो उसको पता लग जाता है ये लंबा नहीं जिएगा। ऐसे मृत्यु का पता चल जाता है। और एक और उपाय है अरिष्टेभ्यो वा। अरिष्ट कहते हैं मृत्यु के लक्षण, सिम्टम्स ऑफ डेथ। इसको आयुर्वेद से व्यक्ति पढ़ के समझ सकता है, उससे भी पता चलता है। डॉक्टर लोग बता देते हैं कि बस अब ये तीन दिन का मेहमान है, जिसको बुलाना है बुला लो, जो साइन करवाने करवा लो, जिसको मिलवाना है उसको जल्दी खबर दो, आके मिल ले, वो तीन दिन से ज़्यादा नहीं टिकेगा ये। तो डॉक्टरों को पता चल जाता है, वो इस विषय में मेहनत करते हैं, तो उन लक्षणों से पहचान लेते हैं कि बस अब दो चार दिन की बात है। कभी-कभी डॉक्टरों का निर्णय गलत भी हो जाता है, वो कोई परमात्मा तो है नहीं, मनुष्य हैं, कहीं-कहीं परीक्षण में गलती रह जाती है, तो कभी-कभी गलत निर्णय भी दे देते हैं। एक डॉक्टर साहब ने गलत निर्णय दे दिया रोगी का, रोगी आईसीयू में था। आईसीयू समझते हैं? आईसीयू इंटेंसिव केयर यूनिट, उसकी खास देखभाल होती है, एक अलग वार्ड होता है, उसमें सबको जाना मना होता है, खास लोग ही जा सकते हैं या डॉक्टर लोग जाते हैं, तो ज़रा विशेष सावधानी से उसकी चिकित्सा की जाती है। तो जिसकी हालत ज़्यादा नाजुक हो, ज़्यादा ही ख़राब हो, मरने वाला हो, उसके आसपास हो, तो उसको आईसीयू में रख देते हैं। तो बहुत सारे रोगी आईसीयू में थे। एक बूढ़ा व्यक्ति था कोई अस्सी पचासी साल का, बहुत कमज़ोर था, हालत ख़राब थी, कभी होश में आता था, कभी बेहोश हो जाता था। तो वो डॉक्टर साहब आए, राउंड पे आते हैं चेक करने बारी बारी से सबको। तो उस रोगी को भी डॉक्टर साहब ने चेक किया, उसकी नब्ज़ देखी, नब्ज़ ख़त्म। फिर स्टेथोस्कोप लगा के देखा, हार्ट बीट भी नहीं। तो डॉक्टर साहब ने बोल दिया, सिस्टर ये रोगी मर गया है, इसको ले जाओ। अब जैसे ही डॉक्टर साहब ने बोला ये रोगी मर गया है, इसको ले जाओ, इतनी देर में वो रोगी होश में आ गया और उसने सुन भी लिया कि डॉक्टर साहब ऐसा कह रहे हैं, ये रोगी मर गया है, इसको ले जाओ। उसने सुन लिया। सुन लिया तो वो बेचारा हालत तो ख़राब थी, मरी मरी आवाज़ में बोला, नहीं डॉक्टर साहब अभी मरा नहीं हूँ, अभी ज़िंदा हूँ। <laughs> ऐसे ऐसे बोला। तो नर्स ने उसको डांटा, है चुप रहो, डॉक्टर को तुमसे ज़्यादा मालूम है। <laughs> रोगी कह रहा मैं ज़िंदा हूँ, डॉक्टर को तुमसे ज़्यादा मालूम है। डॉक्टर कहता मर गए। तो ऐसे कभी कभी हो जाता है ना, उल्टे गलत निर्णय भी हो जाते हैं। अब ऐसे गलत निर्णयों पर फिर लोगों को भ्रांति भी हो जाती है। डॉक्टर साहब ने एक को डेड डिक्लेयर कर दिया कि ये मर चुका है, जबकि मरा नहीं था, बेहोश हो गया था। वो चार घंटे के बाद फिर वो खड़ा हो गया, वो होश में आ गया, खड़ा हो गया। अभी इतना बूढ़ा भी नहीं था। तो जब वापस होश में आ गया तो फिर उसने कहा, भाई क्या हो रहा है, ये सब क्या कर रहे हो तुम? तो लोग तो उसके जलाने की तैयारी कर रहे थे कि भाई डॉक्टर साहब ने कह दिया मर गया है तो, तो उसकी तैयारियाँ कर रहे थे, जाओ भाई कपड़ा लाओ, फलाना लाओ, ये लाओ और वो लाओ। फिर जब वो होश में आया तो उसने देखा ये क्या हो रहा है। तो जब वो होश में आया तो लोगों ने समझा इसमें तो भूत घुस गया। <laughs> डॉक्टर साहब ने तो कह दिया था मर गया, ये तो वापस खड़ा हो गया, इसमें लगता है कोई भूत घुस गया है। अच्छा, कभी कभी वो कहता है मैं अभी यम यमलोक की यात्रा करके वापस आ गया हूँ। <laughs> फिर वो ऐसी बातें कहता है। बचपन से वो कहानियाँ सुन रखी हैं, तो बस वही वो बोलना शुरू कर देता है।
तो ऐसी स्थिति में बहुत सारी भ्रांतियाँ भी फैल जाती हैं। ना कोई ऐसा यमलोक है जैसा पुराणों में आप सुनते रहते हैं, पुराणों की कथाएँ कि यमदूत आते हैं और वो उसको ले जाते हैं यमलोक में, फिर वहाँ कोई चित्रगुप्त बैठा है, वो हिसाब खोल के देखता है, फिर कहता है नालायको किसको ले आए, इसको नहीं लाना था, <laughs> गलत आदमी को ले आए, वो तीन गली पीछे वाला था उसको लाना था, तुम किसको ले आए, ले जाओ इसको वापस। फिर वो कथा कहानी जैसी सुनाते हैं, बस फिर वो वैसी वैसी बोलना शुरू कर देता है। तो ऐसा कुछ नहीं होता। हाँ जी, हाँ, उसमें सब कहानियाँ हैं, बाकी ऐसा होता नहीं है। कोई दरबार नहीं लगा है अलग से, कोई चित्रगुप्त नहीं बैठा है। वेदों में लिखा है एक ही परमात्मा है, वही यम है। हाँ, वो गप्पे। तो वेदों में बताया एक ही ईश्वर है, वही सबका राजा है, वो कोई अपने असिस्टेंट नहीं रखता, कोई चित्रगुप्त नहीं रखता, कोई पीए नहीं रखता, कोई यमदूत नहीं रखता, कोई सेवक चौक नौकर चाकर कुछ नहीं रखता। सारा काम वो स्वयं करता है और कहीं आता नहीं जाता नहीं, उसका कोई दरबार नहीं लगा हुआ है ऐसा जैसा ये सब काल्पनिक बातें बताते हैं। तो ईश्वर ही स्वयं ही सबके कर्मों का हिसाब रखता है। एक व्यक्ति ने पूछा जी वो अपने सहायक क्यों नहीं रखता? मैंने कहा वो जिस दिन अपने सहायक रखने शुरू कर देगा वहाँ भी रिश्वत चालू हो जाएगी। <laughs> जो सहायक होगा वो तो अपनी अकल से काम करेगा ना, पर ईश्वर का काम तो कोई बिगड़ता नहीं। अगर उसके नौकर चाकर रखना शुरू कर दे तो वो नीचे घोटाले शुरू कर देंगे। वो सारे ईश्वर जैसे थोड़ी होंगे, वो तो स्वार्थी होंगे, अल्पशक्तिमान होंगे, अज्ञानी होंगे, हैं, भ्रांति वाले होंगे, संशय वाले होंगे, पता नहीं क्या क्या करेंगे वो। तो सारा ईश्वर का काम बिगड़ जाएगा, सारा सिस्टम बिगड़ जाएगा, अन्याय शुरू हो जाएगा। इसलिए ईश्वर कोई असिस्टेंट नहीं रखता, वो अपना काम स्वयं करता है। आप अपना काम जितना अधिक स्वयं करेंगे उतना ही आप अधिक सुखी रहेंगे, क्योंकि आप चाहते हैं जैसा आप चाहते हैं वैसा काम होना चाहिए, जिस क्वालिटी का आप चाहते हैं वैसा होना <clears throat> होना चाहिए। जो काम जिस क्वालिटी का जिस तरीके से आप चाहते हैं वैसा वैसा ठीक ठीक सौ परसेंट दूसरा व्यक्ति समझ पाता है? नहीं समझ पाता। तो जब वो समझता ही नहीं आपको कैसा काम कब कितना कैसे चाहिए, वो समझता ही नहीं तो वो कैसे करके देगा? आपकी इच्छा अनुकूल नहीं करेगा वो। तो जितना जितना आपकी इच्छा के विरुद्ध करेगा उतना उतना आपको गुस्सा आएगा, परेशानी होगी, मज़ा नहीं आएगा। यार क्या बोला था बाज़ार से लाने को, क्या ले आया, मंगाई थी कुछ और वस्तु ले आया कुछ और, मंगाई थी इस क्वालिटी की ले आया बेकार, तो फिर आपको मज़ा नहीं आएगा।
इस समस्या से बचने के लिए ईश्वर अपना कोई पीए नहीं रखता, कोई नौकर चाकर नहीं रखता, कोई असिस्टेंट नहीं रखता, वो सारा काम खुद करता है, इसलिए सौ परसेंट उसकी इच्छा अनुकूल होता है। वो सर्वशक्तिमान भी है, उसको ज़रूरत ही नहीं पड़ती सहायता लेने की। आप सर्वशक्तिमान तो नहीं है, हम भी नहीं है, कोई भी नहीं है, इसलिए हमको मजबूरी है, दूसरों की सहायता लेनी पड़ती है। आप सारा काम अपना स्वयं नहीं कर सकते, आपको बहुत लोगों की सहायता लेनी पड़ती है। चलो मजबूरी है इसलिए ले लेते हैं हम, पर जहाँ मजबूरी ना हो, जहाँ आप खुद कर सकते हो, आपको वो काम करना भी आता है, बुद्धि भी है, इच्छा भी है, योग्यता भी है, समय भी है, तो उतना काम तो खुद करें। इसलिए जितना अधिकतम खुद कर सकते हैं उतना स्वयं करें, और जहाँ मजबूरी हो वहाँ दूसरे की सहायता लें। और जहाँ जहाँ आप दूसरे की सहायता लेंगे वहाँ पर भी ये ध्यान रखें कि जैसा मैं चाहता हूँ ये वैसा सौ परसेंट नहीं करेगा, कुछ तो ऊंचा नीचा करेगा, क्योंकि ये पूरा समझ ही नहीं रहा मैं जैसा चाहता हूँ। तो जितना भी ऊंचा नीचा करेगा कोई बात नहीं, चला लेंगे, ठीक है ना। तो ऐसी मानसिक तैयारी रख करके फिर दूसरों की सहायता लेनी चाहिए। अब जैसे हमारा काम है घूमने का, प्रचार करने का, तो हम अपनी रोटियाँ स्वयं तो नहीं बना सकते, <laughs> हमें दूसरों की सहायता लेनी पड़ती है। अब जब दूसरे की सहायता लेते हैं तो सबका बनाने का तरीका अलग अलग है, कोई कैसे बनाता है, कोई कैसी बनाता है। अच्छा, किसी के घर में मिर्ची ज़्यादा खाते हैं, हम तो नहीं खाते। अब जिनके यहाँ रोज़ का ही रिवाज है मिर्ची खाने का, तो कभी-कभी हमें भी ऐसी मिर्ची ज़्यादा खानी पड़ जाती है, तो फिर हम उसको चला लेते हैं, भाई ठीक है कोई बात नहीं, या तो अपनी रोटी खुद बनाओ, तब अपने हाथ से मिर्ची डालो जितनी डालनी है। जब नहीं कर सकते, समय नहीं है, सुविधा नहीं है, काम आता भी नहीं है और टाइम भी नहीं है, तो फिर मजबूरी में हम दूसरे से सहयोग ले लेते हैं। और वैसे तो लोग अच्छा बनाते हैं, बहुत बढ़िया खिलाते हैं, फिर कभी-कभी ऊंचा नीचा हो जाता है, फिर हम उसमें दही डाल लेते हैं, <laughs> गुस्सा नहीं करते, झगड़ा नहीं करते, उसका रास्ता निकाल लेते हैं। थोड़ा दही डाल लेते हैं, थोड़ा घी डाल लेते हैं, थोड़ा गुड़ खा लेते हैं, कोई और मीठा मीठा खा लेते हैं, जिससे हमारा बैलेंस ठीक हो जाता है। तो ये उदाहरण है समझने समझाने के लिए कि जितना अपना काम अधिक से अधिक आप स्वयं कर सकते हैं उतना स्वयं करें। बिल्कुल मजबूरी हो तो ही दूसरे का सहयोग लें। इस शैली से आप अधिक से अधिक सुखपूर्वक जी सकते हैं। ठीक है, चलिए <coughs> ये हो गया सूत्र बाईसवां। आगे चलें तेईसवां, बोलिए। मैं हाँ प्रश्न तो बोलिए।
जो
किसने किसने? हाँ मिलावट। हाँ ये तो हमारा विचार है। ये तो हमारा विचार है कि ये बात हम संभव कोटि में मानते हैं, ये बात असंभव कोटि में मानते हैं। हमारा चिंतन, अध्ययन, मनन, अभ्यास जितना है उसके आधार पर हम ऐसा कह रहे हैं। तो हम क्यों कह रहे हैं ऐसा? हमारे कहने का आधार वो पाँच कसौटियाँ हैं जो महर्षि दयानंद जी ने सत्यार्थ प्रकाश के तीसरे चैप्टर में लिखी हैं। सत्यासत्य का निर्णय करने के लिए महर्षि जी ने पाँच कसौटियाँ लिखी हैं, वो पैरामीटर्स हैं, उस पर हम नाप तोल कर फिर ये बता रहे हैं कि ये बात हमको ठीक लगती है, ये गलत लगती है। जैसे गलत लगती है, जैसे बताई थी योगी उंगली उठाकर चाँद को छू लेता है। अब ये पाँच कसौटियों के विरुद्ध है ये बात कि मनुष्य ऐसे हाथ ऊँचा करे और चाँद को छू ले, चार लाख किलोमीटर लंबा हो जाए, हो सकता है। तो उन कसौटियों से कसकर फिर हम बोलते हैं। तो कोई चीज़ हमको ठीक समझ में आती है कसौटियों के अनुकूल, उसको हम संभव कहते हैं। कोई बात उससे बिल्कुल ही गलत दिखती है, विरुद्ध है, तो असंभव कह देते हैं। कुछ बात ऐसी है जो अभी तक समझ में नहीं आई। एक वर्मा जी साइंटिस्ट आप जानते हैं ना, प्रोफेसर वर्मा जी, एक दिन मैंने उनसे पूछा आप सारी फिजिक्स जानते हैं? बोले नहीं बाबा नहीं, <laughs> हम नहीं जानते। बहुत ऊँचे साइंटिस्ट हैं, fellow of American physical society, अच्छे विद्वान हैं साइंस के। फिर मैंने पूछा आप सारी जानते हैं? बोले नहीं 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 हम नहीं जानते। तो मैंने कहा कितना जानते हैं? तो उन्होंने अपनी भाषा में बोला अंग्रेजी में, there is a sea of knowledge and we have a drop of that. ज्ञान तो अनंत है, समुद्र के समान, हमारे पास तो एक बूंद मात्र है, हम तो इतना ही जानते। तो मनुष्य सारी बातें नहीं जानता, हम भी नहीं जानते, तो जितना जानते हैं उसके आधार पर कह रहे हैं कि ये बात हमको ऐसी लगती है। बाकी मैंने बताया था ये सिद्धियाँ विद्धियाँ वैसे भी खतरे वाली हैं, खामखा इसमें उलझने से ज़्यादा फ़ायदा नहीं है। हाँ, जो अच्छी बातें हैं, सही बातें हैं, अपने लिए और दूसरों के लिए उपयोगी हैं, उनका हमको लाभ लेना चाहिए, उतनी बात से लाभ उठा लेना चाहिए और बाकी फालतू बातें छोड़ देनी चाहिए। हाँ जी, और कोई? बस सार सार मुख्य मुख्य ले लो। जैसे हमारे काम की सिद्धियाँ तो ये हैं कि मन के ऊपर नियंत्रण होना चाहिए, इंद्रियों पर कंट्रोल होना चाहिए, हम मन के गुलाम ना हो, इंद्रियों के दास ना हो, ये ये कलाकारी तो होनी चाहिए। ये हमारे लिए अपनी उन्नति के लिए, वैराग्य के लिए, योगाभ्यास के लिए, समाधि के लिए, <coughs> सेवा परोपकार के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। तो ऐसी ऐसी सिद्धियाँ होनी चाहिए, वो ठीक है।
हमें गुस्से पर कंट्रोल होना चाहिए, लोभ के ऊपर, ईर्ष्या पर, अभिमान पर कंट्रोल होना चाहिए। ये बढ़िया सिद्धियाँ हैं, ऐसी प्राप्त करनी चाहिए, ऐसी होती भी हैं। जो लोग मेहनत करते हैं वो कर भी लेते हैं, वो बड़े मस्त रहते हैं, प्रसन्न रहते हैं, खुश रहते हैं। कोई लोभ नहीं, कोई क्रोध नहीं, कोई ईर्ष्या नहीं, कोई द्वेष नहीं, कोई जलन नहीं, कोई अभिमान नहीं। अगर ये दोष हट गए जीवन में तो आदमी कितना सुखी हो जाएगा, कितना प्रसन्न रहेगा, कितना आनंदित रहेगा। तो ये योग की सिद्धियाँ हैं, ऐसी करनी चाहिए। <clears throat> एक सूत्र और पढ़ते हैं, तेईसवां, बोलिए, मैत्र्यादिषु बलानी। इस योग दर्शन के पहले पाद में तैतीसवां सूत्र था, मैत्री करुणा मुदितोपेक्षाणाम सुख दुख पुण्य अपुण्य विषयाणाम भावनातश्चित्त प्रसादनम, ये सूत्र था। <clears throat> तो वहाँ बताया था कि संसार में चार प्रकार के लोग हैं। कुछ लोग सुखी हैं, कुछ लोग दुखी हैं, परेशान हैं, और कुछ लोग पुण्यात्मा हैं, अच्छे काम करते हैं, परोपकारी हैं, सोशल वर्कर हैं, और कुछ दुष्ट भी हैं, आतंकवादी, लड़ाई झगड़े वाले। दुष्टता के तो बहुत सारे स्तर होते हैं, वो तो एक्सट्रीम लेवल है आतंकवाद तो। बाकी छोटे भी होते हैं, छोटे स्तर के भी होते हैं, लड़ाकू लोग, लड़ाई झगड़ा करते रहते हैं, खाम खा दूसरों को परेशान करते हैं, झूठे आरोप लगाते हैं, तो वो भी गड़बड़ वाले लोग हैं। तो ऐसे कुल मिलाकर जितने लोग हैं संसार में, उनके चार भाग बना दिए, और समझदार हैं और साधन संपन्न हैं, पैसे वैसे भी ठीक हैं, तो ये सुखी लोग हैं। ऐसे सुखी लोगों के साथ मित्रता रखनी चाहिए, उनके साथ मित्रता की भावना बना के रखो। तो ये एक भावना है, मित्रता। कुछ लोग गरीब हैं, रोगी हैं, विकलांग हैं, परेशान हैं, दुखी हैं, मुसीबत के मारे हैं, किसी का धंधा फेल हो गया, गरीब हो गया, परेशान में आ गया, तो ऐसे लोग जो हैं उनकी, उनके साथ करुणा की भावना रखनी चाहिए, दया भाव रखना चाहिए, उनकी मदद करनी चाहिए, सहायता करनी चाहिए। यही तो मनुष्यता है। आपने कोई वीडियो भी देखे होंगे यूट्यूब पर, प्राणी भी एक दूसरे की मदद करते हैं, कुत्ते मदद करते हैं, मछलियाँ मदद करती हैं, और मुर्गियाँ, बकरे, पता नहीं क्या क्या, बहुत सारे प्राणियों के वीडियो मैंने देखे, आपने भी देखे होंगे कि वो भी आपस में एक दूसरे की सहायता करते हैं।
जब ये कम बुद्धि वाले, कम साधनों वाले प्राणी भी इतना सोचते हैं कि भाई ये मुसीबत में इसकी मदद करें तो मनुष्य के पास तो उनसे हज़ार गुनी बुद्धि है। हाथ पैर हैं, सुविधाएँ हैं बहुत सारे पैसे भी हैं, संपत्ति भी है, बहुत से साधन भी हैं। तो मनुष्यों को भी दूसरों पर दया करनी चाहिए, कमज़ोर गरीब लोगों पर, रोगियों पर, विकलांगों पर, आपत्तिग्रस्त लोगों की सहायता करनी चाहिए। तो ये बात थी करुणा वाली। तो जो इस तरह के लोग हैं उनकी मदद करी जाए। तीसरे लोग हैं परोपकारी हैं, पुण्यात्मा हैं, समाज सेवा करते हैं। कोई हॉस्पिटल चला रहा है, कोई गौशाला चला रहा है, कोई अनाथालय चला रहा है, कोई गुरुकुल चला रहा है, कोई और संस्था चला रहा है, समाज की सेवा कर रहे हैं, कोई वो पशुओं के भी पक्षी घर चलाता है, कोई गौशाला चलाता है, कोई ऐसे ऐसे। तो जो भी इस प्रकार के समाज सेवक लोग हैं, परोपकारी लोग हैं, उनको देखकर मुदिता की भावना, प्रसन्नता की भावना मन में आनी चाहिए। उनको देखकर खुश होना चाहिए कि देखो हमारे देश में, हमारे प्रांत में, हमारे नगर में, हमारे समाज में कितने अच्छे लोग हैं जो दूसरों की मदद करते हैं, समाज की सेवा करते हैं, परोपकारी लोग हैं, अच्छी भावना वाले लोग हैं। हमारा सौभाग्य है कि हम ऐसे अच्छे अच्छे लोगों के साथ रह रहे हैं। उनके कारण हमें भी बहुत आनंद मिलता है, प्रसन्नता मिलती है। ऐसा सोच कर के व्यक्ति मुदिता की, प्रसन्नता की भावना बनाए। और जो दुष्ट लोग हैं उनसे दूर रहे, उनके लिए उपेक्षा, उनके साथ न द्वेष करना, न राग करना, लड़ाई झगड़ा भी नहीं करना और व्यवहार भी नहीं करना, उनसे बच के रहो, बस अपना अलग रहो। ये चार प्रकार का व्यवहार वहाँ बताया। तो ऐसा करने से व्यक्ति प्रसन्न रहता है, चित्त प्रसादनम, उसका मन खुश रहता है, प्रसन्न रहता है। जब व्यक्ति का मन प्रसन्न होता है तो ही वो ध्यान, उपासना, स्वाध्याय, सत्संग में टिकता है। अगर मन में चिंता है, तनाव है, टेंशन है, राग है, द्वेष है, ईर्ष्या है, जलन है, गुस्सा है, अभिमान है, तो फिर वो वो मन की स्थिति अच्छी नहीं है। ऐसी तो अब उसी से संबंधित यहाँ पर ये बात कह रहे हैं, जो तेईसवां सूत्र हमने पढ़ा, मैत्री आदिशु बलानी। तो मैत्री आदि की जो भावना हम बनाएँगे उससे हमको बल प्राप्त होगा, ताकत मिलेगी। अच्छे लोगों के साथ, धार्मिक, बुद्धिमान, धनवान, पढ़े लिखे, समझदार, सभ्य लोगों के साथ यदि हम मित्रता रखते हैं तो हमें उनसे सहयोग मिलेगा, हम उनको सहयोग देंगे और वो हमको सहयोग देंगे, तो हमारी ताकत बढ़ जाएगी, हमारा बल बढ़ेगा।
क्योंकि बताया था मनुष्य अकेला नहीं जी सकता, उसको सब तरह का सहयोग चाहिए। समाज के अंदर तरह तरह के लोग हैं, कोई डॉक्टर है, कोई वकील है, कोई वैज्ञानिक है, कोई बिजली वाला है, कोई पानी वाला है, कोई प्लम्बर है, कोई मिस्त्री है, कोई इंजीनियर है, कोई आर्किटेक्ट है, सब तरह के लोग हैं। तो हमें सबकी ज़रूरत पड़ती रहती है मकान में और कामों में। तो इस तरह से हम जब मित्रता रखते हैं तो हमें सब प्रकार का बल प्राप्त होता है, हमारे सारे काम अच्छे हो जाते हैं, सब ठीक ठाक हो जाते हैं। तो ये सूत्र कह रहा है कि मैत्री की भावना रखेंगे तो उससे मैत्री का बल प्राप्त होगा, करुणा की भावना रखेंगे तो करुणा का बल प्राप्त होगा, और प्रसन्नता की भावना रखेंगे तो उससे हमारी एनर्जी बढ़ेगी, ताकत आएगी। इस प्रकार से हम इन भावनाओं में जब संयम करते हैं और इस तरह का व्यवहार करते हैं तो हमें अनेक प्रकार के बल की प्राप्ति होती है, उससे हमारा जीवन अच्छा चलता है। तो ये था तेईसवां सूत्र। समय।
एक बार तालियों तालियों की गड़गड़ाहट के साथ पूज्य स्वामी जी महाराज का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है। सज्जनों, योग दर्शन ये एक अद्भुत शास्त्र।